अब हम समझेंगे पाठ तीन, बस की यात्रा। लेखक हैं हरिशंकर परसाई जी। हरिशंकर परसाई ने पुरानी बस के माध्यम से यातायात के साधनों पर व्यंग किया है। लेखक बताता है कि एक बार उसने और उसके चार मित्रों ने सोचा कि वे शाम को चार बजे वाली बस से चलें। लेखक के मित्रों को सुबह काम पर अवश्य पहुँचना था, इसलिए उन्होंने शाम को ही चलने का फैसला किया। एक ने कहा, यह बस जबलपुर की ट्रेन मिला देती है। लेखक और उसके मित्रों को कुछ लोगों ने इसमें, इस बस में सफ़र न करने की सलाह दी। लेखक वे इस सलाह को समझ नहीं पाए और वे बस में बैठ गए। बस अत्यंत पुरानी व टूटी फूटी थी, जिसे देख उनकी आँखों में श्रद्धा का भाव जाग गया। लेखक ने हँसते हुए कहा, यह बस तो पूजा के योग्य है। बस कंपनी के हिस्सेदार भी इसमें बैठे हुए थे। जो लोग अपने संबंधियों को छोड़ने आए हुए थे, वे उन्हें इस तरह देखने लगे जैसे वे उन्हें अंतिम विदाई दे रहे हों। बस का इंजन स्टार्ट होने पर ऐसा लगा कि सारी बस ही इंजन है। यानी जैसे ही वो बस में बैठे हुए थे यात्री, बस स्टार्ट हुई तो बस घड़घड़ करने लगी। उन्हें लगा कि वे इंजन पर ही बैठे हैं। लेखक सोचने लगा कि यह बस गांधी जी के असहयोग आंदोलन और सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय अवश्य रही होगी। यानी वे सोच रहे थे बस उस समय की है, यानी यह बहुत, बस बहुत पुरानी थी। अचानक बस चलते चलते रुक गई। पेट्रोल की टैंकी में छेद हो जाने के कारण ऐसा हुआ। तब ड्राइवर ने बाल्टी में पेट्रोल निकालकर नली के द्वारा इसे इंजन में भेजना शुरू किया। लेखक को यह बस किसी डाकिन से कम नहीं लग रही थी, क्योंकि वो सब डरे हुए थे। लेखक और उसके मित्र डरे हुए थे, उन्हें वह बस डाकिन लग रही थी। थोड़ी दूर और चलने पर एक पुलिया पर पहुंचकर इस बस का टायर फिस हो गया। लेखक ऐसी बस में यात्रा कर अपने जीवन की अंतिम यात्रा मानने लगा। यानी वो लोग समझ रहे थे कि अब हम वो कि अब हमारी यात्रा पूरी होगी या नहीं, वे इस संशय में थे। घिसे हुए टायर से हँसी मजाक करते हुए रास्ता कटने लगा। क्लियर? अब बच्चों हम समझेंगे भारत की खोज पुस्तक का पार्ट वन, अहमदनगर का किला।
भारत की खोज पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा रचित एक पुस्तक है। यह डिस्कवरी ऑफ इंडिया का हिंदी रूपांतर है। नेहरू जी अहमदनगर की अहमदनगर की जेल में यह उनकी पहली जेल यात्रा थी। वे आज़ादी की लड़ाई के लिए जेल गए थे। जेल में नेहरू जी का स्वागत शुक्ल शुक्ल पक्ष की दूज के चाँद ने किया। चाँद नेहरू जी का स्थायी मित्र बन गया था, क्योंकि वे रात को चाँद से ही बातें करते थे, इसलिए वे उसे अपना मित्र मानने लगे थे। नेहरू जी को बागवानी का शौक था, तभी जेल में घंटों तपती धूप में भी वे फूलों की क्यारियाँ बनाते थे। इस किले की ऐतिहासिक घटनाओं में से उन्हें चाँद बीबी के साहस की कहानी याद थी, जिसने अकबर की शाही सेना के विरुद्ध अपनी सेना का नेतृत्व किया और अपने ही एक आदमी ने उसकी हत्या कर दी थी। जेल अधिकारियों द्वारा बागवानी पर रोक लगाए जाने पर नेहरू जी ने समय बिताने के लिए कलम उठा ली। इन दिनों वे जो कुछ अनुभव कर रहे थे उसे अपनी पुस्तक में लिखने लगे। क्लियर?